वेल्सव गाईज, I hope you are doing well, I am Veer, Welcome to Still Lord Family तो कैसे मेरे दोस्तों मैं आसा करता हूँ, श्यांदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंज्योई कर रहे हो अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई के जहां काफी अच्छे से रख रहे हो आज है 21 दिसंबर और आज का ये जो डिसकासन है बहुत शांदार रहने वाला है वीडियो को एंड तक सुनना, आप लोगे चक्सु खुल जाएंगे, इतना कुछ आप लोगो जानने को मिलेगा वीडियो जो है, वो एक घंटे से जादे की रहेगी, पर लेकिन अगर इसको मन लगा अगर सुनोगे न, तो पता नहीं चलेगा यह नहीं कि बस करेंट रहे गया, अब करेंट और स्टेटिक आप लोगा होता है, इसलिए आप लोगों यहाँ पर यह वीडियो इतनी लेंदी देखने को मिलती है, तो काफी कुछ हम लोग यहाँ पर कवर करते हैं, कोश्चन भी पूछूँगा, आंसर राइटिंगे को न देखने को मिलेंगे, आंसर राइटिंग के लिए आप लोगी मेंस के कोश्चन भी देखने को मिलेंगे, किस तरीके से आप लोगों को इंटर्व में चीज़े बतानी चाहिए, उसके बारे मैं बीच बीच में आप लोगों से बाते करता हूँ, तो पूरा comprehensive एक आप लोगी बेसिकली हाँ पर हमें बात कर रहा हूँ कि उन बच्चों के बारे में जो कि वोटिंग एज के अंदर आगे हैं, यानि कि जो वोट डालने के लिए capable हैं अपने देश में, हम अपने जो basically member of parliament या फिर member of legislative assembly यानि कि जो विधायक हैं और जो सांसद हैं उनको हम लोग चुन सक फिर वो आगे चलकर हमारे लिए देश में चेप मिनिस्टर और प्रामिस्टर चुनते हैं अपना जो भी उनको लगता है अपना लेडर मिलाना है तो यह आप लोग को देखने को मिलेगा तो जो वोट का राइट हमको मिला हुए जिसके बेस पर हम लोग वोट डालते हैं त तो बिना देश का सिरजन हुए आप लोग वोट नहीं डाल सकते हैं तो अगर बात करूँ है समिधान के अंदर जब आप लोग जाते हैं तो इहाँ पर 5 सेकिंड है जो की सिरजन्चिप के बारे हैं बात करता है और आर्टिकल 5 से लेकर आर्टिकल 11 तक आप लोग को सिरजन यह cartoon दिखाया गया है और cartoon क्यों दिखाया गया है तो इसके बारे में एक article है जो मैं काफी detail में काफी एच्छे से आप लोगों को discuss करूँगा अभी उसके बारे में और फिर आगे भी चल कर काफी कुछ आप लोग है यहाँ पर चीज़े देखने को मिलेगी तो प्यारा article है detail म समझेगा पर लेकिन यह cartoon में इसलिए आप लोगो दिखाया इस cartoon के बारे में आप लोग क्या सोचते हैं अगर आप लोग defense का तयारी करते हैं उसमें interest आप लोग रखते हैं तो एक picture perception टेस्ट कर गया था है ठीक है कि कि किसी picture को देखकर आप लोग का perception मनता है उसके बारे में कुछ सब्द लिखो तो इस picture को देखकर मैं आप लोगो से बूलू क्या सब्द आप लोग लिखोगे अगर आप लोगो से कोई पूछे तो देखता हूँ कौन-कौन क्या सब्द लिखता है 40-50 सब्द में आप लोग अपनी जो बात है वो रख सकते हैं Hindi, English में आप लोग ल बाकि जिसके बारे में आप लोगों ने थमनेल देखा हुआ पूरे दिन जो पूरे दिन जिसे देश में जिसके बारे में चर्चा की गई वो थैं आपर sacrilege जो है अभी recently हमारे देश में कुछ incident देखने को मिले जिसके चलते हैं हाँ पर ये जो सब्द है ये news में आ गया है तो इसके बारे में मैं आप लोगों से कुछ बातें discuss करूँगा और देखें सब्द तो यार secondary चीज़ है basically मैं हाँ पर कुछ आप लोगों से इस तरीके से बातें करना चाता हूँ कि जिस तरीकी society में हम लोग रहते हैं यहाँ पर हर एक caste हर एक religion हर एक अलग-अलग reason के लोग रहते हैं तो हमारा देश एक ऐसा diverse society है हमारे देश में जिसमें आप लोगोंने सुनोगा कि unity in diversity तो इस तरीकी society में हम लोग रहते हैं तो इस तरीकी society में हम सबको मिल जूलके रहने हैं और वो ही यहाँ पर इसी तरीके से हम लोग यहाँ पर survive कर पाएंगे वरना अगर मैं आप लोगो एक छोड़ी सी बात बताओ जब अंग्रेज यहाँ से छोड़कर हमारे देश को जा रहे थे और हमारे देश के जो सवतंतरता सेनानी थे freedom fighter थे उनके द्वारा हमारे देश को जब unite किया जा रहा था तो जो western world है यानि कि जैसे US से हो गया, Europe हो गया इनका ये माना था कि जैसे ही हाँ से हम लोग निकलेंगे जैसे हाँ से UK निकलेंगा यानि के अंग्रेज निकलेंगे ये देश जो है फिर से छोड़ छोड़े पार्ट में divide हो जाएगा और ये देश जो है वो कभी भी survive नहीं कर पाएगा इतने सारे division है इस देश के अंदर में ये बाते आप लोगों पता होगी आप लोगों ने अगर NCRT बढ़िए ये बाते आज की डेट में अगर हम लोग बात करें हम लोगों ने उनको गलत प्रूफ किया कि भाईसा कुछ भी हो जाए हमारा देश ना ऐसा कैसे ही रहने वाला है और हम लोग ऐसे के ऐसे ही टिके हुए अभी आप लोगों को बता है हम लोग किसने लंबे समय से अपने देश को सहच कर लेकर चल रहे हैं पर लेकिन फिर भी कुछ चीज़े ऐसी सोसाइटी में देखने को मिलती है जिसके चलते कई बार ऐसे इशु निकल कर आ जाते है वरना ये लगा था कि लगबग सड़े 500 से जाता है राजा रजवाडों को मिला कर जब हम लोगों ने एक देश बनाया तो किसी ने सपने में भी निसो जाता कि ये देश जो है एक देश की तरीके से आगे बढ़ने वाला है पर लेकिन हमारा सम्मिधान जो है वो इस तरीके से बनाया गया कि उसने हमको सबको एक माला में फिरोकर रखा और अलग-लग religion, अलग-लग caste, अलग-लग reason, अलग-लग बोली, अलग-लग culture के लोग होते वे भी हम सब मिलकर अपने life को enjoy कर रहे है पर फिर भी कुछ ऐसी चीज़े हो जाती है जिसके चलते सोसाइटी में harmony बिगड़ जाती है तो उसको थोड़ा सा इस तरीके से handle करना ची हमेशा ताकि सोसाइटी जो है वो large scale पर हमेशा सांत बने रहे क्योंकि अलग-अलग reason के लोगों को अगर इस तरीके से अलग-अलग reason के लोगों में अगर इस तरीके से कोई भी रोस फैलेगा तो religion को लेकर इंसान जो है बहुत ही जाद है एक तरीके sensitive issue की तरीके से लेता है और हर एक इंसान को उसमें एक faith रहता है एक इंसान उसमें विश्वास करता है तो सीके चलते हैं हाँ पर अगर कोई ऐसा इश्व निकल कर आता है तो फिर दिक्कते देखने को मिलती है अभी हुआ कि हैं हाँ पर आप लोग गुरु द्वारा में गयोंगे मैं भी गया हूँ बड़ा ही सांती का महुल रहता है जब आप लोग जाते हैं तो मन को सांती मिलती है इसी तरीके से आप लोग मंदिर मस्जित में जाते हैं वहाँ पर भी अगर कोई जाते हैं तो मन को सांती मिलती है जैसे मंदिर में जाओगे कई जगे आप लोगो देखने को मिलेगा आसानी से बैठ कर आप लोग अपने जब एक ट्यून चलती रहती है किसे भी जिसे आप लोग माल लिए मजीद में जा रहा है तो हाँ पर उनके जो भी सॉंग्स रहते हैं जा रहा है उनके रिलेटड जो भी सॉंग्स रहते हैं फिर गुरुद्वारे में जा रहा है उससे रिलेटड जो मतलब रिलीजिस जो चीज़े रहती है तो हाँ पर बैठ कर एक मन को सान्ती मिलती है तो ऐसे ही आप लोग जब जाओगे गुरुद्वारे के अंदर आप लोगों ने देखा होगा एक पर्टिकलर एरिया रहता है बेसिकली वो चारो तरब से उसमें हाँ पर एक तरीके से बाउंडरी बनी रहती है ठीक है वहाँ पर आप लोगों ने देखा होगा उसके पहली मत्था टेक लेते हैं लोग और चले जाते हैं पर आप लोगों को पते हैं होई किक्सी पटुटिगलर गलीजन में अगर फेत रख रहा है और वहाँ पर कुछ गलत हो जाता है तो इंसानों को गुस्स्तpping है वो किस लेवर पर फूट कराता है तो कुछ ऐसे ही चीज़े यहाँ पर देखने को मिली तो यहाँ पर आप लोग ने अब तक मोब लिंचिंग के बारे में सुना है ठीक है कि मिलकर मोब जो है वो मार देती है किसी पर्टिकलर परसन को वो एक अलग मुद्दा हो जाता है लिंचिंग का मतला होता है एक तरीक से किसी को परसन को मार दिना तो उसके साथ में कई सारे बच्चे पुछ रहे थे सरी यह मोब लिंचिंग होती है यह यह मोब लिंच सेलो्स को मानने के किसी के पास में गुरु गरंत साइभ है तो लोग बात हो जाती है तो उसी और इसी चीज को एपवित्र कर देना, मतलब जिसको ना ये काम करना चाहिए, उससे वो काम कराना, जिसके चलते ये मनाते हैं कि अकर कोई काम को करेगा, तो ये ये पवित्र हो जाएगा, यानि कई बार आप लोग ने देखा होगा, कई बार जो धरम की किताब होती है, उनको फार दियाता है, जला दिया जाता है, तो एक तरीके से उस धरम को ठेष्ट पहूचाना वाली बात आप लोग यहां पर देखने को मिलेगी, अब ये जो ज़ाए सब्ध है सैक्रेलिज ही यहाँ पर ये दो तरीके से हो सकता है, एक तो सैक्रेलिज आप लोगों ने कर दिया एक तरी से एप अवितरी करन कर दिया किसी धरम के बारे में अपने मुह से कुछ बाते बोलके मतलब कि उसके बारे में कुछ उल्टी सिधी बाते बोल दी धरम के बारे में तो वो आप लोग को सैक्रिलिस देखने को मिल गया एक होते है physical form में आप लोगों ने कुछ कर दिया यानि कि एक तरीक से कुछ किताबों को छेड़ दिया कुछ इस तरीके से चीज़े कर दिया फिर कुछ भी इस तरीके से आप लोगों ने कोई काम किया physical form में जो कि हाँ पर नहीं करना चाहता तो दूसरा आप लोगों को ये देखने को मिलेगा तो दोनों के अलग-लग सब्दी यूज किया आते है अगर आप लोग बोल कर किसी की इरिशा निंदा करते है तो यहाँ पर इसको last time ही बोलते है ठीक, पलेगिन अगर आप लोग physical form में कुछ ऐसा करते है और वहाँ पर ऐसा कोई सब्द दे रखा है कि इसका मतलब क्या होता है और आप लोगों से option में पूछ ले या फिर answer writing में question frame क्या जाए तो आप लोग को अगर सब्द का मतलब ही नहीं पता है तो आप लोग क्या लिखोगे वहाँ पर तो इसलिए ये जरूरी है या पर तो इसको आप लोग को समझना पड़ेगा जिस तरीके से sacralis होगा इसी के साथ में अगर इसके opposite में आप लोग जाएंगे तो इसके opposite में आप लोग से पूछ लें कि इसका एक तरीक से opposite सब्द क्या होगा तो एक्जाम में अगर question बनता है तो आप लोग उसका answer यहाँ पर दे पाएंगे तो ये बाते थी तो अभी कई सारे ऐसे issues बन गए जिसके चलते ये और ज़दा बढ़ गया देखिए अगर बात करें पंजाब में आप लोग ने पहले से सुनोगा खालिस्तान मुव्मेंट के बारें बात की जाती है कि एक अलग से अलग से पंजाब बनाने की बाते की जाती है तो उसके चलते कई बार ऐसा लगता है कि धरम के नाम पर अगर कुछ मतलब एक तरीके से कुछ भी गलत सोसाइटे में हो जाएगा तो लोगों में डिवजन हो जाएगा तो फिर आगे चल कर इस तरीकी चीज़े की जा सकती है आप लोगों ने देखा तेलंगाना के अंदर आंदर परदेश से अलग निकाल कर अलग राज्या बनाएगा तो सारी चीज़े तब होती है जो कोई प्रोटेस्ट होता है लंबे समय तक प्रोटेस्ट की अलग राज्या बन गया तो लोगों को ये समझ में आ गया है कि कहीं न कहीं अगर कुछ छेट खानी की जाएगी सोसाइटे में कुछ अलग चीज़े गलग चीज़े देखने को मिलेगी तो उससे क्या होता है उससे उनकी जो मंसाय है वो फिर पूरी किये जा सकती है कि अलग राज्या बना देना ठीक है अलग से चीज़ों को डिवैड कर देना तो सोसाइटे में डिविजन का काम करते है जब भी ये चीज़े आप लोगों को देखने को मिलेगी तो इन सब चीज़ों को रोखने के लिए हाँ पर पंजाब के अंदर में इंडियन पीनल कोड पंजाब अमेंडमेंट बिल लेकर आया गया ताकि अगर कोई भी किसी भी जो धरम से लिड़ेड किताबे हैं उनका कोई भी गलत तरीके से उनके उपर कुछ कटास कटेगा या कुछ करेगा तो उसके लिए सजाए हाँ पर सुनाए जाएगी तो इसके चलते ही हाँ पर बोला भी गया कि अमेंडमेंट करना पड़ेगा इंडियन पीनल कोड भारतेदन सहीता का जो section 295 AA है कि आर इसके अंदर change करके लाओ और maximum जहाँ पर punishment की बात करेगी 3 years ठीक है तो without fine है अगर बात करें इसके अंदर में पर इनके द्वारा और भी चीज़ों को बढ़ाने की बात की जारी है कि punishment जो है आपर आप लोग क्या करें अगर कोई insult कर रहा है तो 2 से लेके 10 साथ का आप लोग को देखने को मिलेगा तो अब Indian Penal Code को अगर आप लोग यहाँ पर change करते हैं तो उसके अंदर बात की जारी है कोई किसी भी तरीके से कोई बोल कर उसको sign को दिखा कर किसी भी तरीके से अगर कुछ ऐसी चीज़े करते है और religion मैंने आप लोग को बताया भी था अगर समिधान के अंदर आप लोग जाओगे तो आर्टिकल 25 से लेके आर्टिकल 28 ताग यह हर एक individual person का fundamental right है religion तो यह आप लोग याद रखेगा और fundamental right के बारे में जब मैं आप लोग से बात करता हूँ तो यह normally state जो होता है यादिके जो government होती है उसके खिलाब अगर कोई कुछ गलत करता हूँ पाय जाता है मतलब state government क्या करे suppress करने के कोसिस करने लगे लोगों को ठीक है तो normally उसके खिलाब यहाँ पर use कि जाता है तो यह एक ऐसा ही sentence है जो कि आप लोगों से answer writing में आप लोगों से use कर सकते है कि किस तरीके से हमारे देश में जो fundamental right मिले वे है वो maximum इनका portion यह रहता है कि state government जो है यह एक तरीक से state government का होता है जो state सब्यूद किया गया है उसका मतलब government होता है तो हाँ पर central government भी हो सकती है और state government भी हो सकती है कि वो जन्ता को surprise ना गरे तो उससे protection के लिए हाँ पर ही रहता है इसलिए हमारे समिधान के अंदर आप लोगों बता है कि secularism को concept एड़ किया गया याद है न कब एड़ किया गया पूरा आप लोगों डिटेल में मैंने पढ़ाय था हमारे प्रियंबल के अंदर में प्रियंबल मैंने अलग से पूरा पॉलड़ी में चैप्टर पढ़ा रखा है जाकर सर्च कर लेगी एक बास चुड़ी सी आप लोगो बोलना चाहूंगा एक बच्चा बोला था कि सर पॉलड़ी कहां से पढ़ो बते कि कई सारे बच्चे नए नए आते हैं ठीक है उनको पता नहीं रहते है अगर किसी को लगता है कि आवा उसको मतलब पता नहीं है तो आप लोग उसको बता दिया करिए उससे क्या होता है एक सामने वाले को कुछ फायदा हो जाएगा अगर उसको मतलब फिरी में सारे लेक्चर पॉलड़ी के मिल जा रहे है तो इसमें आप लोग आप लोग का कुछ नुकसान नहीं होगा तो इस चीज़ इस तरीके से बता दिया करो तो उससे क्या होगा और आप लोग भी जहां भी आप लोग को डाउट लगे पॉलड़ी में किसी भी चैप्टर के अंदर में तुरंट सर्च कर लीजे उसके सामने बाई वीर लिख दे रहा वो चैप्टर फूलगर आप लोग का आ जाएगा क्योंकि इसमें हाँपर डिटेल में सारी चीज़ आप लोग को बढ़ा रखिए कोई भी कन्फूजन आप लोग को देखने को न मिलेगा उसको आप लोग जाकर जरूर देखेगा तो आगे बढ़ते हैं हाँपर इसी के साथ में जो मैंने बता आप लोगों से हाँपर ये तीन जो मुद्धे हैं मैं आप लोगों से डिटेल में डिसस करूगा आपर ठेक है पहला हो गए आपर लोग सबह में पास किया गया बिल लिंक करने के लिए जो इलेक्ट्रोल है यहाँ पर इलेक्ट्रोल है उसी के साथ में आधार कार्ट को लिंक के जा रहा है जो भी मैंने कार्टून दिखाया एक काफी इंपोर्टेंट मोत हैं हाँ पर यह है कासमीर के अंदर अभी बात की जारे डिलिमिटेशन कमिशन की तो इसके लिए हमारी केंट्री में एक कमिट्री भी सेटप की गए थी डिलिमिटेशन कमिशन बेसिकली हाँ पर बनाया गया यह रंजन देशाही जो की रिटायर जो बेसिकली हाँ पर जज़ है इनकी जैक्स्ता में तो इसके बारे में मैं आप लोग उसे डिस्स करूँगा और यह काफी इंपोरेंट इक डिफ्रेंट सा टोपिक है नोर्मली सेटी के बारे में जो हम लोग बात करते हैं तो आप लोगों ने सुनाओगा सिक्योर्टी एंड एक्स्चेंज बोट उफ इंडिया कि यह तो बेसिकली ना एक जो सिक्योर्टी मार्किट होती है हमारी इंट्री में उसके बारे में काम करते हैं कि हाँ क्या चल रहा है सेटी के पास में पावर है ऐसे कोशन आप लोगों से एक्जाम में बनेंगे तो यह तोपी काफी इंपोरेंट है इसको भी मैं कवर करूगा आप लोगों सुनकर मज़ आ जाएगा कि क्या डिफेरेंट इसलिए चीज़ों को थोड़ा सà जहांसे सुनेगा तो एक काफी इंपोरेंट Strength बास लोगों से आची से एक एक पॉइंट में cover करता चलूँगा पैन और कोपी लेकर वैट जाएगा अगर कोई दिक्कत होगी तो वो चीज़े आप लोग no down भी करते रहना ठीक है ये जो आर्टिकल है यहाँ पर ये इसी के साथ में एक ये वाला आर्टिकल ये combine करकर discuss करूँगा basically अफगानिस्तान पे focus दे रखे है पहले वाला आर्टिकल इंडिया का relation कैसा होना चाहिए सेंटर लेसे के साथ में और किस तरीके से अफगानिस्तान में सांती बनानी है उन दोनों मुद्दों के बारे बात की जारी है तो यहाँ पर mix करकर सारी बाते समझेंगे तो कुछ concepts आप लोग यहाँ पर जानने को मिलेंगे काफी detail में आप लोग इसको समझ भी पाएंगे ठाकि आप लोग के mind में कोई भी confusion देखने को न मिले basically उस तरीके से में हाँ पर यह सारी चीजे cover करूँगा एक एक point आप लोग बिल्कुल mind में के लिए रखेंगे ठीक है इसी के साथ में जो हाँ पर अगर यह वाला article जो आप लोग से बाते करेंगे यह वाला article ठीक है तो यह वाला article society में inequality के बारे बात कर रहे है और यह वाला article यह भी basically COVID-19 के बारे में है तो COVID-19 के चलते society में क्या inequality देखने को मिल रही है तो उनके बारे में हाँ पर यह बात कर जा रहे है तो हलक ही यह सारी जो points है यह बहुत जादे आप लोगों ने repeatedly इनको देखा होगा कि COVID-19 आ गया उसकी वेसे बहुत सारे लोगों की जोब चलेगी बहुत सारे लोगों के घरों में लोगों की death होगी उसकी वेसे लोगों के अंदर काफी ज़द है inequality यानि के कोई अमीर है तो अमीर होता जा रहा है और कोई गरीब है तो गरीब होता जा रहा है वो सारी दिक्कत देखने को मिलेंगी बहुत सारे बच्चे जो थे वो अनात हो गए तो इसके चलते जो economy थी उसकी खस्ता हलत हो गई हर एक सेक्टर में लोगों को निकाला गया बहुत से लोगों की job चली गई और जिसकी job नहीं गई उसकी salary decrease हो गई बहुत ही जाद है कि वो करना भी मुस्किल हो जाए लोग depression में आकर अपना एक तरीके से ऐसे ऐसे भी step उठाएगे कि काफी सारे लोगों के द्वारा आत्म हत्या यानिके society किया गया तो बहुत सारे ऐसे issues यहाँ पर देखने को मिलते हैं तो society में भी अलग अलग देश में अलग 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 impact पड़ेगा माले यह कोई person ऐसा है अगर आज केट में आप लोगों से बात करें कि वो person जो है वो इंडिया का रहने वाला है ठीक है कोई person ऐसा है जो कि अफरिका continent के अंदर रहने वाला है कोई ऐसा है जो अमेरिका के अंदर रहने वाला है तो हर एक area में अलग अलग impact आप लोगो पड़ता हो नजर आएगा कि एक रसिया का इंसान है उसके पास में अलग impact पड़ेगा अफरिका का है उसके पास में अलग impact तो ये कुछ पॉइंट से आपर इनके द्वारा बताने की कोशिस की गई है तो एक हलका सा ओवर्विव कम से कम आप लोग रखा के जए कि एडिटोरियल में कहां पर क्या कहें तो आप लोग कोई कन्फिजन नहीं होगा ये डेटा पॉइंट भी इसी COVID-19 के बारे में है अगर आप लोग देखना चाहें तो यह आप लोग को सुरक्सित रखने के लिए आगा कर रहे हैं हाँपर ओमिक्रोन जो है हाँपर कि जब कोई फास्ट तरीके से फैले आप लोग का इम्म्यून सिस्टम जैस पर काम ना करे और दवाई भी उस पर ढंग से एफेक्टिवली काम ना करे जो पर जैन टाइन पर है तो चिंता का रीजन बन गया चिंता बन गया उसके लिए भाई साब इसको रोकेंगे कैसे तो बता दो तो विरियेंट उफ कंसर में पांच मैंने आप लोग को बताया थे पांचों के पांचों के नाम लिखके दिखाओ देखता हूँ किस-किस को याद है और इसके उपर एक छोड़ी सी वीडियो भी बना रखी मैंने अलग से Omicron तो सारी बाते Omicron के बारें बता रखे एक और important point जो आप लोग याद रखेगा Omicron के बारे में इसको normally हम लोग B.1.1.5.2.9 के नाम से भी जानते हैं तो ये नाम था पर लेकिन ये नाम जो है जनता के याद रहने वाले नहीं है तो इसलिए W.H. जो जिसको आप लोग बोलते हैं World Health Organization वो क्या करती है इनका नामा करन कर देती है और ऐसे नाम रखे जाते है ताकि जनता इनको याद रख सके तो ये जो Omicron है अभी इसके केसी जो है UK के अंदर काफी Large Scale पर बढ़ने स्टार्ट होगे है और कई बात ये भी बोले जारे है कि इसके उपर दवाई है वो ढंक से काम नहीं करती है तो ये भी दिक्कत है Hospitalization हालगी काफी कम है पर लेकिन अगर बात करें Omicron जो है वो डेल्टा और इसी के साथ में हापर Alpha से भी काफी ज़्यदा ऊपर चलता हो है यापर नजरा रहा है यंग जो है उनके ओपर Health का रिस्क यहाँ पर बताया जा रहा है Omicron का अच्छा कासा और जो यंग है वो more vulnerable यहाँ पर बूले जा रहे है आप लोगोंने सुनाओगा जब यहाँ पर पहले COVID-19 की लहर चली थी तो यह बोला गया था कि आज की डेट में यह जादे तर जो बुजूर्ग लोग है या फिर जो बीमार लोग है उनके ओपर जदे हैं पैट डालेगा पर लेकिन हाँ पर यह बोला यह रहा है कि यंग को है जो यंग जन्नेशन जनको लगता है कि हम तो बड़े ही जवान हस्ट पुष्ट आदमी है तो यह उसको भी नहीं छोड़ने वाला है तो यह बाते हाँ पर बताएगी यह ठीक है तो यह भी आप लोग को हलका सा एक करो मैं हुना जब तक मैं हूँ करेंट अफियर और श्टेटिक तो आप लोग टेंशन मत लिया गरो जो मैं पोर्शन कराता हूं उसकी तो चिंता लेने की जुरत नहीं है ठीक है बाकी का जो आप लोग खुद से करते हैं उसको थोड़ा सा आप लोग ध्यांसे कर लेगे ज आप लोग भी अच्छे से तयारी करें कि हां हमको भी मेल भेजना है सेलेक्शन का और फिर एसरी फैमली को बताना है तो इस तरीके से अच्छा लगता है ठीक है यह साइड में जो आर्टिकल इसके बारे में अगर मैं आप लोगों से बात करूं यह एक छोड़ा सा आर्टि और वो बोलने लगे कि हाँ पर इसकोल में बच्चों को अंडे नहीं खिलाने चाहिए तो उसके चलते हैं हाँ पर इसके चलते हैं हाँ पर इसके चलते हैं जो इहां पर हैल्थ के एक्सपर्ट थे जो खासकर हैल्थ के फिल्ड में काम करते हैं उनको लगया यह तो बड़ी आप लोग का जो weight है वो अगर 65 kg है तो आप लोग को लगबग पूरे दिन में यह मनाता है कि 65 ग्राम यानिकि 65 ग्राम आप लोग का protein आप लोग को लेना चाहिए तो इस तरीके से आप लोग understand कर सकते हैं और एक अंटा जो आप लोग एक egg खाते हैं उसके अंदर 5-6 ग्राम नोर्मली protein माना जाता है जो एक अंडा ठीक ठाग रहते हैं तो यह protein का एक सस्ता source माना जाता है जो कि हाँ पर बच्चों को provide खरा जाता है क्योंकि आज केटे में दाले भी आप लोग देखो के तो काफी महगी हो गई है पर लेकिन अंडे को सस्ता source की तरीके से आपर देखते हैं पर लेकिन आज के एरे में अंडे का price भी है आप लोग को देखने को मिलेगा तो भी काफी उपर नीचे होता रहता है खासकर सर्दियों में इसका price बढ़ जाता है और अलग-अलग एरे में अलग-अलग price देखने को मिलेगा अगर आप लोग एक खाते हैं तो आप लोग बता सकते हैं कि आप लोग की एरे में क्या price है और आप लोग देखेगा अलग-अलग एरे में इसका अलग-अलग price देखने को मिलेगा तो इससे क्या है बेसिकली जहाँ पर बच्चों को खाना ने मिल रहा है धंग से घर पर और यहाँ पर स्कूर में वो जाते हैं तो मिड़े मील स्केम रहती है जिसके चलते हैं इनको खाना प्रोवाइड करा जाते है अब उस मिड़े मील स्केम में अगर इनको अंडा मिल रहा और उसको चाव से खा रहे हैं, खुस होकर खा रहे हैं, तो खुस भी है, उसकी वैसे भी इनकी बोड़ी अच्छी रहेगी, और उपर से प्रोटीन मिल रहा है, उससे अच्छी रहेगी, बीच में दूद बगएर भी दियत है, तो यहाँ पर यह काफी लंबे समय से चीजे च सेक्टर है, उन्हीं ने खुद इसके उपर एनलेसिस के और बोला कि बच्चों को एग खिलाने चाहिए, क्योंकि उनका प्रोटीन का लेवल बढ़ेगा, उनकी सोचने समझने की चमता बढ़ेगी, और अच्छे लेवल पर वो अपनी पढ़ाई पर फोकस कर पाएंगी, क् ठीक है, पर लेकिन लेट, वेट काफी कम आप लोग को देखने को मिलेगा, ठीक है, तो कई बार ऐसे इसूद आप लोग को देखने को मिल जाते हैं, और कई सारे ऐसे भी लोग आप लोग को देखने को मिलेगा, जो एग वगर नहीं खाते हैं, तो फिर उनका क्या क्या क्य तो यह एक गलत step यहां पर होगा बच्चों को ध्यान में रखते हुए अगर हम लोग चलते हैं तो यहां पर यह माना गया कि अभी बात करें तो यहां पर 32% करनाट के जो बच्चे हैं वो अंडर बेट है आज की डिट में ठीक है तो यह करनाट का की बारे में आर्टिकल था वैसे तो पर लेकिन इशू जो था मैंने आप लोगो पूरा बता दिया करनाट का हमारी कंटरी में साउथ इंडिया में एक राज्य देखने को मिलेगा जो की अरेवियन सी के साथ में आप लोगो नजर आता है तो यहां पर पांच राज्य को डश करता था तो यहां पर पा वैसे की लिए बात करें हमारी देश में आज की itz में अगर बैड्मिंटन बे बारे बात करें तो काफी अच्छे से बढ़कर आ रहें तो उसे को इस अप लोगोग बार आजिसकों से फ्रैइट में करसके सक्सक्दल को र allora देख्यों की नामista प्श्तिय के आप लोगो निं और बहुत सारी important बात है जो आप लोग समझ पाओगे उनके बारे में लोग बात करेंगे सबसे पहले में जो article आप लोगों से distance करने वाला हूँ तो यह मैं आप लोगों से बात करूँगा जो electoral amendment जो bill basically यहाँ पर लेकर आया जा रहा है उसके बारे में 25 जनवरी जो है हम लोग यहाँ पर Waters Day के रूप में Salibate करते हैं तो यहाँ पर आप लोग को पता है आज की डेट में अगर हम लोग बात करें तो 25 जनवरी Waters Day के रूप में क्यों Salibate करते हैं चलिए देखता हूँ कौन को ने इसका अंसर देता है आप लोग इसका अंसर देजए फिर तब तक मैं आर्टिकल बढ़ाता हूँ और फिर आप लोग को इसका अंसर बताऊंगा ठीक है तो अच्छे सा आप लोग इसको देखेगा अरे हां देखिए आज की डेट में कई सारे बच्चे जो है तो थोड़ा सा आप लोग वेट कर ले किजिए उसको रिफ्रेस्स कर ले किजिए एक दो बार तो उसके बाद मैं आने लगती है और यह सब के साथ में नहीं है किसी किसी को यहां पर यह इशूद देखने को मिलते है तो जूबी सिस्टम जार इसके अंदर जो भी दिक्कत आरे है मुझे कुछ समझ्में नहीं आ रहा है कई सारे बच्चे ऐसे हैं कि वो कुलिक कर रहे हैं उसको लिंक पर किलिक नहीं हो रहा है क्योंकि कुछ बच्चों को दिख रहा है कुछ को नहीं दिख रहा है तो यह चीजे हैं तो जो भी है आप लोग उसको थोड़ा सा देखें क्या मैं कुछ सब्द में हैं मेरे पास हैं वोन ले के लिए इसके लिए ठीक है बात करते हैं आपर बेसिकली अगर बात करें हाँ पर तो Election Law Amendment Bill 2021 है यह पर यह इसके बारे में अगर मैं आप लोग से बात करूँ तो अभी बात यह की जारे कि आधार कार्ड को आप लोग बेसिकली यूज करते हैं आइडेंटिटी के दोर पर तो इसको अपने voting ID के साथ में आप लोग अडे कर दीजे तो आधार कार्ड अगर voting आप लोग की ID के साथ में हाँ पर connect हो जाता है तो आप लोग को यह देखने को मिलेगा कि आधार कार्ड फिर देश के अंदर mandatory हो गया completely कि बिना आधार कार्ड के बिना आप लोग कामने चलेगा और यहाँ पर voter ID कार्ड जो है वो उसके साथ में अगर connect हो जाता है तो फिर यहाँ पर एक तरीक से मुद्दा ही होगा कि अब इन दोनों का एक साथ में होना जरूरी है तभी आप लोग देश के अंदर vote डाल पाओगे तो यह काफी important यहाँ पर issue बन रहा है जिसके चलते बार-बार बाते की जा रही है तो यहाँ पर अभी हमारे देश में क्या होता है इलक्ट्रोल तैयार कियाते हैं जिसमें आप लोग ने देखा होगा हर एक person के नाम होते हैं यहाँ परची आगई तो याद रखना कभी भी आप लोग का जो वोट डालने का area जो होता है वो आप लोग का district नहीं होता है वो constituency होता है और constituency जो होती है जहां पर आप लोग वोट डालते हैं जहां से आप लोग के member of parliament या फिर member of legislative assembly यानि कि आप लोग के विधायक और सांसत निकल कर आते हैं वो important मुद्धा याद रखना कि उसमें आप लोग वोट डालेंगे तो वो जो division उसका रहा है देखने को मिलता है constituency का वो population के बेस पर देखने को मिलता है ताकि population जो है उस area में उसी तरीके से रहें यह ना हो कि एक member of parliament चुनकर आया दस लाग लोगों ने उसको vote दिया है और दूसरे यहाँ पर चुनकर आ रहा है उसको only यहाँ पर पांच लाग लोगों ने vote दिया है तो voting के base पर यहाँ पर इसको divide कियाता है तो यहाँ पर यह से लिए appreciate करने लागे क्योंकि duplication जो है वो यहाँ पर खतम हो जाएगा पर लेकिन उससे पहले हर एक इंसान के पास में हाँ पर आधार कार्ड की facility प्रोपर होनी चाहिए क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग है आज केट में भी के पास में आधार कार्ड देखने को नहीं मिलता है जो excluded रहते हैं तो इस तरीके से आपर अगर किसी को नाम जो है उसका इलक्टरोल में नहीं देखने को मिलेगा अगर आधार कार्ड नहीं है या फिर कोई ऐसा इश्यू है इसके लिए amendment कहा किया जाएगा या या संसोदन कहा किया जाएगा तो representation of the people act जो 1950 है और 1951 है उसके लिए हाँ पर संसोदन किया जाएगा दो act है याद रखना यह 50 वाला है और यह 50 वाला है दोनों अलग अलग हैं एक यहाँ पर जनता के लिए है लोगों के लिए है और दूसरे यहाँ पर जो politician है जिनके लिए vote डालने जाते हैं उनके लिए है ठीक है तो यह आप लोग याद रखेगा अब इसके लिए अगर आप लोग इसको detail में समझना है मैंने इसके उपर भी एक लग से वीडियो होना रखी है only इसके उपर कि एक act यह है एक act यह है डिटेल हो पड़ा रखा है पॉलेटी के अंदर में तो इसलिए बोलता हूँ जहाँ भी आप लोगो लगे ना यार यह confusion हो रखा है तुरंत जाकर search कर लेगीजे representation of the people act by video डालना आप लोगो वीडियो खुलके आएगे उसमें सारी चीज़े डिटेल में explain कर रखिये मैंने तो यहाँ पर कोई भी confusion हो तो देख लेगरो खासकर जो बना रखा है वो जो available है उनको तो देख लेगरो जिससे आप लोगो कोई भी confusion हो रहे तो इसलिए अगर polity ऐसी चीज़े जिसको आप लोगो पता होना चाहिए being a surgeon of India भारते नागरी होने के नाते 1950 का जो एक्ट है यहाँ पर section 23 यहाँ पर इसको comment किया जाए अगर तो यह basically क्या करेगा आधार कार सिस्टम के साथ में इसको connect करने कुछ करेगा तो जो भी यहाँ पर multiplication के enrollment हो रख है एक ही person अलग-अलग राज्य में उसका enroll हो रख है वो यहाँ भी vote डाल रहा है वहाँ भी डाल रहा है इसी अरकते कोई कर रहा है तो इसको अगर आप लोग 18 साल के हो गए तो आप लोग रिस्टर करेंगे तो फिर उसके साथ में हाँ पर आप लोग का अधार कार लग जाएगा तो सारी चीज़ आप लोग को देखने को मिलेगी तो section 20-1950 act का और section 60 हाँ पर 1951 act का यह allow करेगा है यहाँ पर एक तरीके से कि इसको gender neutral बना जाए जेंटर नीटरल मतलब यहाँ पर कहीं wife सब्द यूज किया गया है तो उसको wife को हटाकर spouse कर दो मतलब क्या होगा इसका इसका मतलब यहाँ कि spouse में क्या होता है कि husband और wife दोनों आ जाते हैं और wife का मतलब क्या होता है wife के बारें बात करता है अब आप लोग बोलेंगे यह क्या इससे हो गया अब यह important issue इसके उपर question एक्जाम में बन चुके है आज की date में जो electoral roll house के अंदर wife of any army person तो वो enroll कर सकते है यहाँ पर service voter के तोर पर ठीक है पर लेकिन बत करें यहाँ पर woman army officer जो है अगर कोई लड़की ही अगर officer में तो उसका husband यहाँ पर इस तरीके से नहीं आ सकता है कि यहाँ पर वो एक तरीके से enroll कर सके as a service voter यहाँ पर यह difference देखने को मिलेगा आप लोगो ठीक है तो यानिके ज बाकि जब भी election के बारे में आप लोग बात करते हैं तो मैंना आप लोग को बता रख है हमारी country में election commission of India जो है उसके हाथ में यह power रहते है और article 324 यह काफी important है जो कि हाँ पर election conduct कराने के काम करता है वैसे तो यहाँ पर आप लोगो पता है कि article 324 से लेगे 329 तक यह deal करते है इसके बारे में और हमारी country में अगर बात करे originally only one election commission हुआ करता था पर लेकिन 1989 में हाँ पर क्या किया गया election commission of India act को amendment किया गया और यहाँ पर इसको multi member body बना दिया गया तो अब यहाँ पर आप लोगो 3 member की body हाँ पर देखने को मिलेगी चीप election commission of India क्या है यह तो एक छोड़ी सी बात है पता होना चाहिए बताए यह कोन है इसी के साथ में हाँ पर आजके में चीप election commissioner और दो आप लोगो commissioner देखने को मिलेगे जो कि हाँ पर इसी pattern में जैसे central government के पास में election commission of India होता है इस state government के पास से भी आप लोगो इस state का election commission देखने को मिलेगा जो कि दो area की election कराता है और यह question इतना है कि पता नहीं कितनी बार पुछा जा चुकर मुझे लगता नहीं इस question में कुछ दम है लेकिन examiner इसको पूसते हैं लगता है कि बच्चों को बता नहीं होगा वो क्या होत इस state को power दी गए कि आपका भी election commission होना चाहिए और वोट कराएगा basically तो article 324 जो 324 है वो तो यहाँ पर होगे इसके लिए और यहाँ पर article 243 आप लोगो देखने को मिलेगा ठीक है तो यह देख सकते हैं आप लोग 243 होगे हैं आपर 243 जैड़े यहाँ पर यहाँ आप लोग इसी के साथ में हाँ पर क्या कि हमें सिंडरी होते हैं कैसे connect करा जाता है और अभी मैंना आता है representation of the people act के बारे में आप लोगों से बात की तो उसके बारे में आप लोगों को बता रखा हैं तो polity को अच्छे से revise कर लो जब available है तो क्यों ना उनको enjoy के जाए इसी के साथ में important ह पर यहाँ पर यह है आधार कार्ड जो उसके बारे में जब आप लोग बात करते हैं उसको अगर हम लोग mandatory कर देते हैं तो 12 digits का जो number है आप लोग का वो यहाँ पर connect के साथ में हो जाएगा KYC के तोर पर जैसे bankman use कहता है no your customer तो यहाँ पर इसको पहले बोला गया कि private के यहाँ पर welfare की कोई scheme है तो government को permit कर दे कि आप लोग इसको use कर सकते हैं ताकि जो loss हो रहा है चीजों का वो loss हो और चीज़े state direction में चलती रहे तो उसके चलते हैं अब यहाँ पर election commission of India के हाथ में पावर आएगी वो इसको use कर पाएगा representation of the people act के तो इसके अंदर change के जाएगा तो आधार card जो है उसको connect के जाएगे हाँ पर किसके साथ में voter ID card के साथ में तो देखे personally जो मेरे से पूछा है अगर कोई तो मुझे एक के यह decision जो है अच्छा लगा appreciate करने राएगा government का यह काम पर लेकिन इसके लिए जरूरी है कि सब के पास में पहले सारे आधार card सब के पास में होना चाहिए तो दिक्कत हो जाएगे वरना आप लोगो कैसा लगाए यह यह फिर नो में बता सकते हैं होना चाहिए यह फिर नहीं होना चाहिए क्योंकि duplication काफी हद तक कम हो जाएगा पर लेकिन हम लोगों को excluded किया गया इन चीजों से उनको कैसे include करके चलना है त इसके बारे में आप लोग क्या सोचते हैं आप लोग अपने राय हाँ पर बता सकते हैं तो यह एक important point था जिसके बारे में आप लोग याद लखेगा आगे चलते हैं हाँ पर यह भी सी से मिलता जूलता आर्टिकल इसको भी हैं पर यह कवर करा देता हूँ यह बात कर रहे ह हाँ पर किसके बारे में D-Limitation Commission के बारे में तो D-Limitation Commission basically हाँ पर एक ऐसा एक सिस्टम तयार किया गया है कि हम लोग यह बताएं किस एरिया में कितने लोग आते हैं और उस एरिया में जितने लोग आते हैं उनको voting का right मिलना चाहिए उस एरिया में और हर एक member of Parliament or member of legislative assembly यानि क जो विधायक्य और जो सांसत है उसके इससे में हाँ पर कौन आता है बेसिकली हाँ पर कितनी population आती है तो अभी ये पूरा मुद्ध आप लोगो देखने को मिलेगा जम्मु एन कासमीर के बारे में तो जम्मु एन कासमीर का map पहले ऐसा कुछ हुआ करता था फिर आगे चल कर आप लोगो देखने को मिला डिमिजन होगे ये वाला reason जो है पागिस्तान के अंदर में चला गया गेलगित बल्ल्दिस्तान वाला और यहाँ पर ये वाला reason भी कहीन ने कही कुछ-कुछ यहाँ पर control में आप लोगो देखने को मिलेगा ये चाइना के कॉंट्रोल में हाँ पर आप लोगो नजर आएगा पर लेकिन जो अभी नया मैप है, लेटेस्ट मैप है उसमें कुछ ऐसा फंड़ा आप लोगो देखेने को मिलेगा ये बड़ा रीजन मना दिया लद्दाग का बढ़े में, तो उसके लिए हाँ पर याद रखे गए आपर रंजन जो परकास देशा ही इनकी अजर्शता में हाँ पर ये कमिशन बनाए गया जिन्होंने अभी बताया कि कैसे कैसे आप लोग डेलिमिटेशन कमिशन को लेकर चल सकते हैं तो ये तो देखें, नूर्मल ये आप लोगों से कोई पूछे का कितनी सीट किसको दे जा रही है, ये लोकल इशू होते हैं इनके बारे में कोई बात नहीं करेगा, ठीक है पर हाँ आप लोगो फिर वी बता दिता हूँ, यहाँ पर बेसिकली बात की जा रही है कि इनके द्वारा भी चीज़े परपोस की गई कि 6 सीट फोर्थ हैं हाँ पर जम्मू और कस्मीर डिविजन के लिए बढ़ा दी गई है इनके द्वारा एक्स्टा एड कर दी गई है इसी के साथ में हाँ पर वन सीट जो है वो कास्मीर डिविजन के लिए हाँ पर इनके जम्मू और कस्मीर अलग लग लगे न तो जम्मू के लिए हाँ पर 6 और कस्मीर के लिए एक सीट बढ़ा दी गई है इसी के साथ में जो रिजल सीट है 16 वो सेटिन कास्ट के लिए आप लोग को देखने को मिलेगी यहाँ नहीं यहां पर जो बाते करोंगा टेला broken में आप पर यह क्या करते हैं यह fix करते हैं limit बोल सकते हैं फिर boundary किसी particular territory की एक area की अच्छा ये वाले area में से ये लोग आएंगे और ये vote डाल पाएंगे तो उसका काम यहाँ पर कियाता है तो equal representation है आपर हर एक population के लिए कि हाँ जो भी हाँ पर इनका member of parliament है वो उनके द्वारा चुना ग value जो है वो आधी है और आप लोगी vote की value जो है वो full है ऐसा थोड़ी नहीं हर एक इंसान की vote की value जो आप लोग को equal नजर आएगी तो इसलिए ये जरूरी है कि उसको उसी तरीके से लेकर चला जाए अगर इसके बारे में बात करें तो under article 82 यानि कि 82 जो article है समिधान के अंदर जब जनता की संख्या बढ़गी तो आप पता होना चाहिए कि संख्या बढ़गी तो उसको कैसे टैगल करना है उनके इससे में कितने कितने हापर लोग आने चाहिए तो फिर उसके बारे में हापर ये बात करते हैं तो इस तरीके से आप लोगों देखने को मिलेगा तो इस सी ये बोलता है कि सेंसस के बाद में होना चाहिए और 170 ये बोलता है कि यहाँ पर डिवाइड करना है टेरेटरीज को तो डिलिमिटेशन कमिशन बना जाता है यूने गोर्मेंट के द्वारा पल है यहाँ पर एक्साइज करी की जाती है प्रेजिडेंट के नाम पर तो 1963, 1973 और 2002 में और इसी के बेस पर एक्ट बने 1952, 1962, 1972 और 2002 में इसके बेस पर एक्ट भी बने यानकि अलग-अलग टाइम पर ये लाए गया और इसके ऊपर एक्ट भी बनाए गई डिलिमिटेशन कमिशन जो आप लोग बात करें तो प्रेजिडेंट अपोइन्मेंट के द्व हाँ पर भी हाँ पर जो इलेक्शन कमिशन है वो हाँ पर पाटिसिबेट करेंगे तो फंक्शन क्या रहते हैं कि कि किस तरीके से नंबर ओफ बाउंडरीज वगरा आप लोग को डिवैड करनी है सेड्यूल का सेड्यूल ट्राइब की पोपुलेशन कितनी है उनको कितनी शी पर लेकिन यहाँ पर एक तरीके से इसके अंदर बात करें तो बात की जाएगा इसके उपर इसके बारे में डिटेल में बता दिया तो यह पूरी इंपोरेंट इंफोर्मेशन आप लोगे सामने होगी अब कोई आप लोगे माइड में डाउट नहीं होना चाहिए आइए अब चलेंगे हाँ पर नेक्स्ट आर्टिकल क्यों उससे पहले एक कुश्चन है जिसका आंसर आप लोगो देना है यह मैंने पढ़ाया भी था आप अब ऑगजोको से करने वाला हूँ वो बहुत ही बहतरीन अրटिकल है थोड़ा ज्यांसे सुनिएगा कई सारी बाते में आप लोगों से बात करूंगा है फैडिलिजम के बारे में आर्टिकल है और इसको बलते है संक ब्सकि पहुंचा देते हैं तो आप लोगो को एक प्रै तो कई सारी चीज़े हाँ पर चेंज केगे, टोसी के चलते हाँ पर कई सारे मुद्दे भी चेंज केगे, तो बोला गया कि उसको सैड में किया, और खासकर फिसकल फैडलिजम जो होता है, यानि कि जब पैसा सेयर किया जाता है, सेंटर और श्टेट के बीच में, उसके उपर भी दिक्कत है देखने को मिली, आप लोग बोलोगे कैसे, तो आँम मैं बताता हूँ, अभी फिलाल अगर सेंटर श्टेट पर अभी जो फिलाल है आपर पर परजेंट टाइम पर इनके बारे में याद रखेगा ये कौन है फाइनस कमिशन ये है एनके सिंग जी के दारा क्या किया गया अब जो ये 42 परतिसत यहां पर था इसको एक घटा कर 41 परतिसत कर दिया यादि के अब सेंट्री स्टेट के वीच पर इसको ये काफी इंपोरेंट कोशन बन जाएगा फिर बोलोगे कहां से आ गया तो यहां से आ गया थोड़ा भी ध्यां से सुनोगे तो आंसर दे पाओगे अब बात बतातों आगे एक तो यहां पर कई सारी सेंट्रल इस्पॉंसर्ड इसकीम जो आती है उसमें ये बोला सारी सेंट्रल इसकीम से आप लोगो देखने को मिलेगी तो यहां पर कहीं न गई सेंट्र जो है वो इस्टेट के ऊपर हावी होने की बात करते हैं 15th Finance Commission के बारें बात करें तो उसके द्वारा बोला गया कि एक तरीके से आपर कि एक तरीके से से स्टेट के साथ में जाता है डिसकसन नहीं किया जाता है उसके बाद में हापर ही चाहिए देखने को मिलती है तो यह गलत है अगर कोई भी स्कीम आप लोग लेकर आ रहे हैं माले जब मैं आप लोग के लिए कुछ लेकर आ रहा हूँ और आप लोगो पसंद नहीं आ रहे है तो फिर मेरा लाने का कोई म स्टेट के अंदर आप लोगो देखने को मिलेगी इसी के साथ में GST के बारे बात करें बोला यह गया था GST लगाने के टाइम पे कि जो भी आप लोग को GST की कमी होगी वह हम लोग भरपूर करेंगे तो पूरा नहीं कैजर है वन नेशन वन रासन के बारे बात कि जाती है तो यह एक मुद्धा आप लोगो देखने को मिलेगा तो बहुत सारे ऐसे इसे हैं आगे अगर बढ़ेंगे अगर पेंडमिक और फैडलिजम को समझेंगे कि जो भी हाँ पर अभी COVID-19 के चलते दिक्कत देखने को मिली और संग बात के धांचे को अगर आप लोग समझेंग राइटर यह बोलना है कि उन्होंने यह बोल जा डिरेक्ट की स्टेट लिस्ट है जो आप लोग जाएंगे समिधान के अंदर साथ वे सेडूल में तो उसमें से यहां पर स्टेट लिस्ट के अंदर आता है तो भाई साब COVID-19 की जब सेकेंड वे वाई तो यह बोल दिया कि यानि कि एक तरीके से दिक्कत ये भी देखने को मिली कि स्टेप तो सारे आप उठा रहे हैं कहां लोग डाउन लगाना है कहां दवाई जानी है कहां किट जानी है और जब चीजे बढ़ गई तो फिर आप लोग ने बोल दे कि स्टेट लिस्ट के अंदर आता आप संभालो ऐसे भी दिक्कते देखने को मिली कि दवाई राज्या प्रोवाइड कराएगा हालाकि बात में चलकर उसका डिज़र चेंज किया गया वो एक अलग बात है पर लेकिन स्टार्टिंग में दिक्कते देखने को मिली इस मुद्दे के ऊपर भी बहुत सारी ऐसी चीज़े हमार Center यानि के तरीके से आरगे Central Government के इसासे चलते हैं इसी के साथ में Government of the National Capital Territory Amendment Act लेकर आए गया जिसके चलते हैं हाँ पर जो Elected Government है उसकी power को यहाँ पर Dilute करने की कोसिस के गई यह बोला गया इंडिया के अंदर मेरीन जो फिसरी बिल है वो लेकर आए गया तो इसमें भी हाँ पर कहीं नगी power जादे Central Government के हाथ में देखने को मिल रही है Draft Electricity जो बिल के बारें बात करें इसमें इनके हाथ में power है Dam की safety के बारे में यानि के जो बांध होते हैं उनकी safety के बारे में जादे राज्या National Education Policy में एक Policy बना कर सामने रख दी कि आप लोग इसको देखो तो उसके बारे में बात की जाती है इसी के साथ में Blue Economy के बारे में बात करते है समूद बोशेंट के अंदर से जो भी सामान निकल के आते हैं उसमें Central अपनी power चलाते है Ministry of Corporation अभी बना दी हाँ पर उसके चलते सेंटर पूरी power दिखा रहा है यानि कि एक तरीके से यहाँ पर यह ऐसे point है इतने सारे point में ने बता दिए अगर दो तीन भी याद रह जाएंगे ना एक्जामने लेखने के लिए तो आप लोग को confusion नहीं देखने को मिलेगा और Reserve Bank of India तो यहाँ पर ही है जो कि Corporatees को भी लेकर चल रहा है तो Corporatees जो है World वो भी सेट्डूल में आप लोग को देखने को मिलेगा बेसिकली मतलब सेट्डूल जो है यहाँ पर सात्वा उसके अंदरी State List के अंदर में आता है तो इनको हम लोग को यहाँ पर understand करना पड़ेगा कि कैसे issue है और किस direction में यहाँ पर issue बढ़ रहा है ताकि उसका solution निकाला जा सेगे तो यह है यहाँ पर इसी के साथ में अगर आगे बाते करें अभी एक important मुद्धा आप लोग को समझा जेता हूँ अपने पास में रखेगा इसी के साथ में अगरी कल्चर इंफ्रोस्टर्चर और डिलॉप्मेंट सेगे यानिके जो अगरी कल्चर का धाचाई बना रहे है उसके उपर सेगा रहा है यह इसको भी शेयर निकरेगा तो यह ऐसा धन है ऐसा पैसा है जो central government को देती नहीं है तो इसके चलते हैं हाँ पर यह माना आता है कि पहले यह जो सेस था यह लगबग 12 परतिसत था 2019-20 में और 2020-21 में बढ़कर 23 परतिसत हो गया है यानिकि central government क्या कर रही है सेस और सर्चाज लगा रही है और उसको इन्जोय कर रही है और इस्टेट government के साथ में सेर निकरना पड़ रहे है तो यह है जबकि 6 इसंबर 2021 में union government के द्वारा भी parliament में हाँ पर यह बाते बोलेगी कि आज की date में जो हाँ पर contribution जो है पैट्रोल के अंदर sector में जो हाँ पर अगर जो पैसा रहते है वो 68% से हाँ पर घटकर इस state का जो है वो only 32% रहा गया है और एक time ऐसा था है आपर इस state के पास है 50-50% रहा करता था जब से हाँ पर GST implement नहीं किया गया था तो state के हाँ में से पैसा जो है वो जादे से जादे छीना जा रहा है तो यह कहीं नगी state को कमजोर कर रहा है और इसके चलते दिक्कते देखने को मिल रही है बोला गया था compensation देंगे हाँ पर इस state को तो compensation नहीं दिया गया 272 क्रोर रुपे compensation के हाँ पर जो basically है वो यहाँ पर consolidated fund में है उनको आप लोग basically transfer कर सकते ही state को पर लेकिन वो central government ने transfer ही नहीं किये यारी कि पैसा तो है पर लेकिन transfer नहीं किया गया तो ऐसा भी issue देखने को मिला एक important मुद्ध है हाँ पर ही था कि GST का compensation जो है वो अभी 2022 में expire हो जाएगा क्योंकि 17 में एक टाय था ठीक है तो 17, 18, 19, 20, 21, 20 ठीक है तो बोला यह गया था कि 5 साल के लिए हाँ पर ही रहने वाला है कि union जो टेक्स था पहले हाँ पर अगर बात करें रिद्यूस हो गया है 30% यहाँ पर अगेंस दा जो मेंडिट है 41% यहाँ पर 41% है पर reality में अगर ground layer पर देखोंगे तो यहाँ पर 30% यहाँ पर देखने को मिल रहे है जो इस इसाब से हाँ पर finance commission ने अपनी recommendation दी है तो यह भी दिक्कत है हाँ पर देखने को मिल रहे है यानि कि state government जो है वो गुटनों पर आ जाएंगी कैसे काम करेंगी अगर उसको पैसा नहीं मिलेगा तो कैसे हाँ पर जिजो का आगे लेकर चलेंगी chief minister जो disaster relief fund है अगर उसमें कोई पैसा दे रहे है उसको CSR के अंदर मानते नहीं है CSR क्या होता है corporate social responsibility यानिकि CSR अगर expenditure इसको माल लिया तो यहाँ पर जो company है वो chief minister के fund में पैसा देगी और उसको यहाँ पर क्या होगा company को छूट मिल जाए कि tax में पर लेकिन उसको यह ऐसे मा कर तो यहाँ पर उसको यह मानते हैं कि हाँ यह ठीक है CSR के अंदर आएगा तो लोग जो है अगर tax किसी को बचाने तो PM care के अंदर जाकर पैसा देगा ना कि यहाँ पर chief minister के fund के अंदर पैसा देगा तो यह दिक्कत आप लोग यहाँ पर देखते हैं इसी के चलते member of parliament की scheme थ वो खतम कर दी हैं आपर तो यह issue सामने निकल कर आया यह वो इस किम्ती जिसमें आप पांच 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 को डूपे मिलते थे तो इसके चलते उनके और गुटने टूट गए अब उनकी उधारी जो है जो की fiscal responsibility and budget management act के तहता आती है तीन परतिसते बढ़कर पांच परतिसत तो हां उसके बारे भी बात करते हैं राइटर उनको समझ लेते हैं सोलीशन एक तो याद रखेगा कई बार question पूचे जा चुके हैं आपर यह है राजमनार committee राजमनार committee जो है यह एक तरीके से center state relation के बारे बात कर दिये तो ऐसा ही कोई हाँ पर आगे भी आप लोग committee लेकर करनानी चाहिए ताकि solution यहाँ पर निकाल सके इस तरीके से ताकि हाँ पर देख सके क्या क्या दिक्कत है national commission to review the working of constitution यानि कि हमारा समिधान कैसे work कर रहा है उसके लिए हम लोग ने commission बनाए था तो उसके द्वारा demand किये थी कि आप लोग एक proper एक institutional framework लेकर आओ जिसके चलते है यहाँ पर central state की जो बीच में list है जिनको आप लोग समवर्थी सुची बोलते हैं concurrent list बोलते हैं उनमें दोनों मिलकर काम करें और जो दोनों मिलकर काम करेंगी उसको आप लोगो देखना है कि कैसे इसको आगे लेकर चलना है तो इसमें क्या होता है central government को ज्यादा power दे रखी ह जिससे दिक्कते देखने को मिलते हैं जबकि यहाँ पर दोनों equal काम होना चाहिए यह बोला गया तीसरा important point यहाँ पर यह बोला गया कि GST compensation जो 2022 तर खतम हो रहा है उसको 27 तर बढ़ा दो यार थोड़ा सब तागी फाइदा देखने को मिले next यहाँ पर यह बोला गया कि तो स सहां teacher है पढ़ागर side में हो गया ऐसा नहीं उनसे वैसे भी उनसे कोई problem होनके solution निकालो तो इस तरीके से आप लोग लेकर चल सकते हो तो यह कुछ बात है जिसके बारे में आप लोग एक idea जरूर रखेगा ठीक है तो आप लोग अगर यहाँ पर चाहें तो question का answer भी दे सकत कहने के लिए federal है पर लेकिन reality में अगर गुणियादी धाचा देखोगी तो उसमें कई सारे आप लोग को नुकसान ना जराएंगे तो इसको यह समझाने की कोशिस यहाँ पर की जा रही है यह जिसमें दोनों मिलकर proper way में काम करें तो यह आप लोग समझ सकते हैं आपर और दोनों को मिलकर काम करेंगे तो ही वह cooperative federalism आएगा वरना बोलने के लिए cooperative federalism यहाँ पर रह गया है इस सारे के सारे सेड्यूल भी मैंने हाँ पर डाल रखें इनको आप लोग देख लेना सारे के सारे सेड्यूल हैं आपर कौन कौन से के अंदर क्या क्या आता है ताकि आप लोग कोई confusion ने रहे इसको screen sort ले लेना या यह तो ऐसी चीज़ें जिसको आप लोग देखते हो जो लिस्ट है आपर जो सेड्यूल है उसके अंदर center, state और pen list आती है तो यहाँ पर यह देखने को मिले गाए तो इसके अंदर आप लोगो सारे मुद्धे नजर आते हैं कहां कहां पर हो गया जो आप लोग का सिस्टम था कि language कौन-कौन सी है कहां कहां का पर कौन-कौन-कौ इसको लेकर आगी होगी, फिर भी अगर कोई confusion हो, तो बताना उसको दूर किया जाएगा, कोई भी mind में confusion लेकर नहीं जा रहा है, ठीक है, तो confusion नहीं होना चाहिए, एक काफी important article है, आपर ये news analysis के article भी साथ साथ में चल रहे हैं, ठीक है, तो उसको ध्यान लगना, ये news analysis के article है, और पहले वाला जो article लिसस के था, डी कमिल, limitation commission, वो भी news analysis के था, आगे बात करेंगे हैं हाप, अभी हमारी country में सेवी है, जिसको बोलते है, security and exchange board of India, इसके बारे में बहुत बहतरीन बात बताने वालों, जो आप लोगो पता होनी चाहिए, ठीक है, अभी हाँ पर सेवी के द आप लोग ये बोलेंगे है, सेवी को ये power कहां से आगई, ऐसे ऐसी बाते करने की, तो उसी के बारे में आप लोगों से मैं बात करूँगा है हाप, जो की काफी important मुद्दा भी है, जिसके बारे में याद रखेगा, बोला ये जा रहा है कि अगर इसको इस तरीके से लेकर सकते हैं, तो ये नुकसान पहुचा सकते हैं, ये काफी dramatic एक step देखने को मिलेगा, इस तरीके से अगर आप लोग इसको लेकर चलोगे, तो ये गलत है हापर और काफी impact डालेगा, देश के अंदर किसानों के उपर भी, और खासकर जो requirement है चीज़ों के इसको उपर भी, क्यो उनके द्वारे हाँ पर ये step उठाया गया था, कि regulation of the commodity, जो derivatives होते हैं market, तो उसमें हाँ पर, इनके द्वारा merger किया गया था, forward market commission, तो forward market commission जो था, वो सेवी के साथ में ला दिया गया था, तो इसलिए हाँ पर सेवी का जो area था, अगर बात करें तो वो बढ़ गये हाँ तो स सेवी की जो responsibility है, वो यहाँ पर बढ़ गई, तो उसका statutory जो capacity है हाँ पर हो, regulation की एक नया sector उसको दे दिया, जो की market को कैसे manage करना है, तो उसमें अगर कोई हाँ पर agriculture product की भी अगर marketing हो रही है, तो वो भी इसके अंदर ही हाँ पर आ गया, तो इसलिए बोला गया कि सेवी हाँ इसको tackle करके चलेगा, तो इसके बारे में हाँ पर यह सब दिन के द्वारा रखे गए हैं, तो security and exchange board of India जो है, वो काफी important है की statutory body है देश के अंदर में, जो 1982 में हाँ पर बनाएगी, और Mumbai में headquarter है, अजय ती आगी आज के इसके chair person आप लोगो देखने को मिलेगी, तो यहाँ पर यह हमारी country में जो भी हाँ पर जो capital market stock exchange है, उसको normally यह देखती है, और 1988 में हाँ पर यह basically हमारे देश में इस तरीके से constitute की गए थी, यह body, ठीक है, interim administrative body के तोरपर finance ministry के अंदर में, आगे चलके statutory status, यहनी के parliament है पास कर देगा और फिर एक act बन गया, तो जिसके चलती security and exchange board of India Act जो था, यहाँ पर यह आप लोग को देखने को मिलता है, 1992 में, तो यह एक important act है, तो इसके बारे में यह एक article था, तो यहाँ पर power beast के आत्में, इससे प्रिलियुस में question बनाते है आप लोगों से जरा सी देर में, आप लोग बोलोगी है, यहाँ पर agriculture में से भी कहां से आ यह तो अलगी मुद्दा है, तो ऐसे question देखता है, normally UPS से गुमाने के लिए आप लोगो, ठीक है, तो इसको आप लोग थोड़ा जहां से रखिएगा, अब आप लोगे मैंने मुझे ने लगता की कोई confusion इसको लेकर होना चाहिए, ठीक है, तो यह पूरी detail में मैं आप लोग अब लोगो पता है, अब लोगो पता है, अप लोगो पता है, अफगानिस्तान में काफी लंबे समय तक है, यहाँ पर जिसे पहले George W. Boost थे, फिर Obama आए, फिर यहाँ पर Trump आए, और Joe Biden आए, वो अपनी force को निकाल कर ले गए, तो इस duration में, दुनिया भर के लोगों की जान गई है होँआपर, forces के भी, बच्चों के भी, देश के लोगों के भी, opposition के भी, तो यहाँ पर 2,41,000,000 के करीब लोगों की जान गई, भुकमार है कि 9,00,000 के करीब boys है, वो स्कूल में थे 2001 में, उनकी संख्या बढ़ा दी के काफी जद है, वो लगबग 80,000,000 चिल्डरन होगे हैं, पहले boys थे पर ही हैं कि नाभी हाँ पर चिल्डरन होगे हैं, इनके girls भी हैं अपर इसके अंदर में, बात चारी 8,000,000,000,000 मतलब असी ल अब इनाजेशन सहरी करन जो था, वो 26 था, ये 70% हो गया, लोग घर में TV बगएर भी देखने को मिलने लगे, रोड जो थी आपर, ये लगबग 320 माइल्स थी, अब यहाँ पर 10,000 माइल्स आप लोगो देखने को मिल रही हैं, infant mortality जो rate हैं आपर, वो लगबग आप लोगो द हसता होगी यहाँ पर, उसके बारे हैं बात किजा रही हैं, तो लड़किया जो हैं, वो basic हासिये पर यहाँ पर आगी हैं, तो वो कैसे मुद्य को लेकर चलेंगी, तो उसके उपर focus देने की बात किजा रही है, क्योंकि ना तो जोब से, ना उनको इसकूल में जाने दिया ज हैं पर और एक aggression भी काफी ज़्याद हैं कि खिलाब देखने को मिल रहे हैं, कही जगे यह मनायता है कि women के साथ में बहुत उल्डी सीधी हरकते की जाती हैं, खासकर अगर बात करें, तो उसके लिए हम लोग कुछ कर सकते हैं, यह मिलकर इनके द्वारा बात कीगी, और चीके लागी हाँ पर और एच्छे लेवल पर हम लोग connectivity बढ़ा सकें, तो एक यह भी बात की जारी है, इसमें development को लेकर हम लोग चल सकते हैं, चाबार port में development करके अफ़गानिस्तान पहुंच सकते हैं, और एक और important है आपर याद रखिए का TAPI pipeline के बारे में, TAPI, ठीक है, TAPI, तो इसको लेकर चल सकते हो, तो सारी country को फायता होगा इससे, तो ये भी एक मुद्दा है जिसको लेकर आप लोग आगे बढ़ सकते हो, तो कोई confusion इनको लेकर आप लोग के mind में नहीं होना चाहिए, ये ऐसे issues है जिनको आप लोग आगे लेकर अच्छे से चल सकते हो, ठीक ह लेक्चर अगर अच्छा लगा करें, तो आप लोग उसको जुरूर सपोर्ट के कीजे, जैसा मैंने बोला था, एक बच्चा ये बोला था कि सार, आप के ही लेक्चर जो है, बेसे लाइक करता हूँ, जब के लेक्चर लाइक की अगरो, जो भी आप लोग अच्छे लगते ह और कई सारी बाते हैं, आप लोग यहाँ पर बताने वालों, हमारी कंट्री में जो परदीब रावत हैं, आपर वो नए अंबस्रेटर बन कर आगे, तो परदीब कुमार रावत इनका नाव आप लोग याद रख सकते हैं, तो यहाँ पर इंडियन फोरन सर्विसिज में जो काफी important personality हैं, और चाइना के बारे में काफी एक तरीक से study भी रखते हैं, तो यहाँ पर next Indian ambassador होंगे, यहाँ पर succeed करेंगे, विक्रम मिसरी को, ठीक है, तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ तरीक से he was the joint secretary East Asia in Ministry of External Affairs, with Doklam border पे जब issue था ना, उस time पर, तो इस time पर आप ल understand भी कर रहे हैं, तो चाइना के बारे में आप लोग बातरी रख सकते हैं, पता ही है, चाइना को tackle करने की कोशिस की जा रही है, जैसी हरकते भी चाइना की देखने को मिल रही है, रिसेंट कई सारे ऐसे development आप लोग को देखने को मिले, जैसे नाथुला सिकीम के अंदर में ह इस से बैन कियाते हैं, पता है आप लोगो, सेक्शन ने आपर 69A, Information Technology Act इसके एसाफ से बैन किया जाते हैं, ठीक है, इंडिया और चाइना जो आप लोग को से पूछा जा सकते हैं, यहाँ पर यह सूपर टाइफून रे के बारे में, तो सूपर टाइफून मैंने आप लोग एरिया में बोलते हैं, हमारी एरिया में इसको साइकलोन बोलते हैं, हुरिकेन बोलते हैं, यह से वाले एरिया में, तो जो टाइफून है यह जो रे टाइफून आप लोग को देखने को मिल रहा है, फिलिपिन वाले एरिया में, तो यह काफी ज़दे इंपैट यहाँ पर तो यह है टाइफून रे टाइफून रे को यहाँ पर टाइफून ओडेटे भी बोला गया है बेसिकली अगर फिलिपिन में आप लोग बात करेंगे इसके बारे में तो लोकल एरे में यह बुकारा जा रहा है इसको काफी इंपैट डाल रहे हैं और जहां पर पालव यह पर एरिया पर भी हाँ पर इंपैट डालता हो नजर आ रहे हैं तो यह कुछ बात है इसके बारे में जो हलका सा आइडिया रख सकते हैं एंटी कंवर्जन बिल के बारे में बात की जा रहे हैं यहाँ पर अभी फिलाल रिसेंडली आप लोग ने देखा उत्तर प्रदेश के अं एक देखे इसके उपर एडिटोरेल आएगा टेंशन मतले ना इंडिया और स्रिलंका के बारे में ठीक है तो अब हलका सा ओपर भी मैं आप लोगो दिया था पर लेकिन यह ऐसा टोपिक है जो कि आगे अभी और अच्छे से डवलफ होगा वो नहीं गाता है बच्चा है मैं आप लोग उसे डिसस करूँगा तो थोड़ी देर इसको आप लोग वेट करें ना काफी डिटेल में आप लोग इसके बारे में बिट्कुरिट एडिटोरियल में जब व्यूस भी आ जाएंगे ना उस टाइम पर मैं आप लोग अच्छे से इसके बारे में बताऊंगा तो ये पिटिसन गई तो ये पिटिसन रिजेट कर देगी कल को को इसी तरीके से माली बोलने लगा कि मुझे ताज महल देदो अभी हाँ पर रेड़ फोड मांग रहे हैं ठीक है तो ये सारी चीज़े हैं आप लोग क्या रहे हैं आप उनको मिलना चाहिए या फिर ये एक पॉब्लिक पॉबटी के तरीके से आपने के लिए सारी है काफी के बार है इसके आप लोग को देखने को मिलेगा जिसके अंदर कौन को नाता है। इसके अंदर आता है भूटान, नेपल, मैनमार, स्रिलंका, घाइलेंड और इसार हैं इंडिया। तो ये जो ओर तरीने कर् इसे साथ में Bengaladesh हो गया, हहां पर आप लोग को Myanmar देखने को मिलेगा, इसी के साथ में लगबग 22% यहां पर World की Population है, और लगबग 2.7 trillion से अब तो जादे ही हो जाएगी, क्योंकि इतनी तो India की है, अब यहाँ पर ज्यादे आप लोगो देखने को मिलेगी मुझे लग बग आप लोग मोटे मोटे तोर पर इन country की पर लगा लगा ले तो साड़े तीन या फिर चार ट्रीने के करीब economy आप लोग इनकी बोल सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर joint relief के बारे बात की जारी है प्लान तो इसी के चलते हैं हाँ पर यह न्यूज में है ठीक है आर्मी चीफ कोने हमारे मनोज नरवाने हसाब है इनके द्वारे हाँ पर यह बाते बुले गी है हाला कि पहले इन से question पूछे गए थे तो यह इनका already reply कर चुकी थी return में थे वो answer मतलब ऐसे पूछे गए थे अब यहाँ पर इनको समन किया गया तो Panama Paper League का यह पूरा case है आप लोग इसको सुनिए अच्छे से जो आगे मैं आप लोगो पढ़ाने वाला हो अगर आप लोग ने कल वीडियो देखा है जिसके उपर मैंने बताया था तो आप लोग इसको skip कर सकते है वरना आप लोग इसको देखे जिसके ने नहीं देखा है ताकि detail में आप लोग को clear यह चीज़े हो जाए तो ED क्या होता है, Panama Paper League क्या है तो यहाँ पर यह आप लोग अगर इसको देखेंगे तो तुरंत आप लोग को बता चलेगा Panama Paper League तो Panama Paper League क्या है यहाँ पर और इसी के चक्कर में हमारी country में एक organization है जुटकों बोलते हैं आप लोग इहाँ पर enforcement direct rate enforcement direct rate के दवारा buat questioning के लिए बुलाया गया है हाला कि पहले भी हमारे किस काम का है अपर गर इसके बारे बाते करें तो इसके लिए आप लोग के लिए काफी important topic हमारे बन जाएगा अगर आप लोग बात करते हैं enforcement direct rate ये एक ऐसी बोडी है जो कि कई बार न्यूस में रहती है तो इसके बारे में डिटेल में आप लोगों से बात करूँगा पनामा पेपर लेक के बारे बात करूँगा क्योंकि ये GS पेपर 2 और इसी के साथ में प्रिलिम्स के अंदर भी जो आप लोग की statutory, regulatory या फिर जो अलग-अलग bodies है quasi-judicial body उनसे related जो भी controversy है या फिर उनका अगर misuse भी होता है तो उसके बारे में हाँ पर सारी बाते paper का part है आप लोग का GS2 का प्रिलिम्स के लिए इनको objective या function, composition वगएरा पुछ ले आते हैं बात की जारी यहां पर panama paper तो आखिर है क्या यह panama paper देखिए हुआ क्या था basically बहुत सारे documents अगर किसी भी information से letter लेगे अगर मालीजी आप लोगे घर में भी बहुत सारे documents होगे आप लोगे 10th, 12th, वो सारी mark sheet वगरा एक जगे आप लोगों ने रख्योगी तो अगर वहां से उसको कोई निकाल के तो किसी को पगड़ा दे तो उसके क्या होगा आप लोगी सारी detail information भारा जाएगी कौन से subject में कौन से number थे आखिर किस school या किस college में पढ़ा करते थे तो सारी information पब्लीक में आ जाएगी ऐसी जब आप लोग किसी भी bank में और फिर किसी भी company के अंदर कहीं पर कोई अपना पैसा ले जाकर रखते हैं उसका सारा जो documentation हो कहीं ने कहीं होगा तो अगर वो leak हो जाए तो पता चल जाएगा कहां कहां पर आप लोगों ने अपने कितने पैसे रख रखे हैं और खास कर अगर वो पैसा कोई चोरी करकर tax से बचा कर रख रखा हैं वहापर तो उस वो और जादे हाँ पर controversy का reason बन जाता है तो यहाँ पर जब Panama paper यह basically leak होए हाँ पर जो यह मुद्धा निकल कर आया तो यह पुरा मुद्धा होए हाँ पर Panama के अंदर तो Panama अगर मैं आप लोगों से बोलू एक particular location है अगर आप लोग देखना चाते हैं exact आप लोगे सामने हाँ पर आईए Panama Canal का भी नाम आप लोगों ने सुनोगा Panama City भी है हाँ पर यह तो यह particular location आप लोगे सामने है ठीक है लगबग 2.14 lakh के करीब आप लोगो फाइल्स देखने को मिली तो जब यह यहाँ पर लीक भा तो यहाँ पर यह पता चला अच्छा है यहाँ पर इतने सारी लोगों के द्वारा अपना पैसा बाहर रख रखा है ले जाकर और यह सारा जो मुद्दत हैं यहाँ पर यह आप लोगों को देखने को मिलेगा एक particular time duration 1970 से लेके 2016 तक का time duration यहाँ पर निकल गर सामने है तो पनामा का एक Central American country है जहाँ पर एक particular service provider जिसका नाम है Mosaic Fonsi का उसके द्वारा यहाँ पर यह सारा data collect किया गया और collect करने के बाद में यहाँ पर यह market में रखा गया कैस के द्वारा अपने आप मार्केट में रखा गया इसने डेरेक्टिव सबके सामने यह सामान रख दिया तो ऐसा कुछ नहीं है इसने एक newspaper का सहरा लिया और यहाँ पर इससे भी पहले कई सारे ऐसे history में कई सारे इंसिडेंट देखने को मिले है जैसे Wikileaks के बारें बात करें Wikileaks के founder को ने यह हैं यहाँ पर सुनोरा जिन के बारे मैंने कई बार आप लोगों से दाहिंजी नियूस्वर में article भी discuss किया है तो यह आप लोगो पता है कि एक particular जो इनके द्वारा फाइल जो एक नी बहुत सारी फाइल इनके द्वारा जो निकाली गए थी वो basically फाइल थी उनने basically मुद्दा जो था वो था यूससे से लिटर जो की काफी ज़दा controversy का reason मन गया कि USA ने अफगानिस्तान के अंदर या अलग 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 देश में क्या क्या अपनी हरकते की है तो उसक्त काला चिथा इनके द्वारा पब्लीक के सामने लाया गया था जैसे एसवरे राय बच्चन होगे इनके ससुर जो अमिताब बच्चन होगे समीर यह यहाँ पर गहलोथ होगे जो यहाँ पर basically इंडियन बुल ओनर भी है ठीक है केपी सिंग होगे यहाँ पर डीलेफ के परमोटर भी है इसी के साथ में विनोध अदानी तो अनादी परिवार भी आ गया और दो पोलिटिशन भी थे हाँ पर जिनका नाम अगर बात करें सिसिर बजोरिया और वेस्ट बंगाल से और इसी के साथ में अनुराग अनुराग केजरिवाल हैं आपर डेली से तो यह कुछ इस तरीके से कई सारे नामी ग्रामी लोगों के नाम सामने निकल कर आए तो ऐस्वरे राए बच्चन जो है अभी हाँ पर इनको समन किया गया ED के द्वारा तो इसी मुद्दे के ओपर हम लोग बात करेंगे तो जैसा कि मैंने आप सभी लोगों बताएं हाँ पर यह काफी important topic आप लोगों का बन जाता है enforcement directory तो enforcement directory जो है हमारी country में एक multi-disciplinary organization है जो basically काम क्या करती है दो लोग के ओपर काम करती है यानके दो मुद्दे देखती है इतना है Foreign Exchange Management Act जो कि 1999 का है sort form में FEMA बोलते हैं दूसरा है prevention of money laundering Act यह 2002 का है जिसको PML ले आप लोग बोलते हैं तो यह दोनों act जो है इसको थोड़ा सा मैं आप आप लोग को detail में बात करूँगा है इनके बारे में आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा background समझ लेते हैं इस body का तो बोलते हैं इसको enforcement direct rate ED बोलते हैं आज की date में पर लेकिन यह जब बनाएगे 1st May 1956 यानिके 1956 में जब बनाएगे इसको enforcement unit के तोर पर यहाँ पर use के जाता था Department of Economic Health Fair के द्वारा क्या किस की चीज़ों के लिए हाँ पर दिखे कोई भी अगर foreign exchange अगर कोई दिक्कत होती थी foreign में कोई exchange करें उस से लेटर रूल और regulation की कोई भी हाँ पर चीज़ों होती थी तो उसको control करते थे तो 1947 में हाँ पर इसको basically FIRA F.E.R.A. यहनके Foreign Exchange Revolution Act के नाम से आप लोग इसको जानते थे वैसे अगर कोई भी बोड़ी होती है तो आप लोग को पता है जो कोई ऐसे मुद्दगों देखती है वो काफी एक hot news में रहने वाली बोड़ी बन जाती है तो इसलिए यह कई सारे basically department के अंदर घूमते रहे 1907 में हाँ पर इसको यह unit को rename किया गया तो इहाँ पर पहले इसको इसका नाम जो था enforcement unit से enforcement direct rate कर दिया गया इसका जो administrative control था वो basically transfer कर दिया गया Department of economic affairs से Department of revenue के अंदर में तो economy से revenue में आगया क्योंकि revenue matter को देखती है 1960 में और यहाँ पर 100 time of period के लिए लगबग 4 साल के लिए हाँ पर यह 1973 से लेके 1977 तक तो यह यहाँ पर administrative जो jurisdiction ने के control में रही Department of personal और administrative reform के अंदर भी हाँ पर यह कुछ time के लिए रखी गई जैसा मैं नहीं स्टार्टिक में आप लोगो बताया था कि दो ऐसे act हैं जहां से यह power लेकर आती है एक तो हो गया FEMA और दूसरा हो गया यहाँ पर PMLA तो यहाँ पर जो FEMA है यह आप लोगो देखने को मिलेगा एक civil law के तोर पर use के आता है जो कि एक quasi judicial power यहाँ पर रखता है ठीक है एक तरीके से यहाँ पर एक तरीके से अगर कोई guilty पाय जाता है तो उसके उपर penalty लगा देते हैं यह पर लेकिन अगर बात करें यहाँ पर PML लेगे तो यह आप लोगो देखने को मिलेगा criminal matter के साथ में यहाँ पर यह deal करता है ठीक है तो यहाँ पर अगर कोई भी इस तरीके हरकते करतावा पाय जाता है तो खासकर जैसे नहीं money laundering के case होगे ठीक है उसके चलते हैं तो यहाँ पर यह इस तरीके के matter में यहाँ पर यह देखने को मिलेगा money laundering का मतलग क्या होता है बेसिकली अगर मोटे मोटे तोर पर बोल जाए कई बार आप लोगों एक सब सुनाओगा black money black money कुछ नहीं होता है बस tax से बचाए गए money होती है कि tax नपे करना पड़े तो यहाँ पर उसको क्या करते हैं फिर यहाँ पर गलख तरीके से foreign exchange management act 1999 और prevention of the money laundering act यहाँ पर 2002 तो foreign में कोई exchange हो रहा है तो यह वाला हो गया और यहाँ पर money laundering वाला यह हो गया तो पहले वाला civil और दूसरे वाला criminal category में यहाँ पर आ गया जैसे prelims के अंदर आप लोग जाएंगे तो composition का part पोच लेते हैं तो directly हाँ पर जो recruit personal हैं उनके अलावा आप लोग को देखने को मिलेंगे कई सारे department से हाँ पर लोग भी आप लोग को आते वे नजर आएंगे जैसे custom and central exercise से, income tax से, police से, अलग-अलग deputation पे भी हाँ पर basically अपना deputation काटने के लिए भी हाँ पर officers आते हैं अगर बात करें हाँ पर processing जो case होते हैं जो fugitive आप लोग ने सुना, fugitive economic offender जैसे मालवय का नाम सुना था, ठीक है, नीरम मोधी का नाम सुना तो इस तरीए के जो cases हैं आपर, वो यहाँ पर इस category में देखने को मिलेंगे एक यहाँ पर particular act आप लोग को नजर आएगा जिसको बोलते हैं हाँ पर conservation of foreign exchange and the prevention of smuggling activity act यह 1974 का तो यह अगर यहाँ पर कोई भी एक तरीख से उलहन करता है पाए जाता है FEMA का इसके तुरू भी तो उसको भी यहाँ पर यह particular body जो है अपने control में रखती है उस particular मुद्दे को भी इसके अंदर अगर कोई case चलेगा तो section 4 है हाँ पर PMLA का तो उसके तहत यहाँ पर case देखने को मिलेगा तो PMLA कोट लिखा मिले तो confuse मत हो जाना बाकी हाँ पर अगर कोई हाँ पर इसके decision से सहमत नहीं है तो directly हाँ पर high court के अंदर भी जाकर अपनी बाते रख सकता है डिरेक्टली अगर उसको लगता है कि हाँ से हो सहमत नहीं है तो यह भी हाँ पर यह अलाव करता है तो यह था पूरा मुद्धा मैंने पूरा डिटेलर बता दिया पनामा पेपर लीग क्या था और क्या-क्या मुद्धा है तो इसके साथ में इस lecture को समाप्त करते हैं कोई भी डाउट हो कोई भी दिकत हो तो बताएगा फिर आगे दा हिंजी नियूस पेपर के डिसकसन में आर्टिकल आएंगे और डिटेल में इसको अच्छे से कवर कर लेंगे तो मिलता हूँ नेक लेक्चर में तब तक अपना ध्यान ना किये बढ़ोकर नमस्ते चोटों को प्यार छोड़ी सी लाइफ एंज्योई करार मिलता हूँ नेक लेक्चर में तब तक के लिए जैहिन तो एक बच्चे का मैंने आंसर भी पिन किया था आप लोग जाकर उसको देखेगा आप लोग को बहुत सारी चीज़े जो है वहाँ पर समझ में आएगी और आप लोग चीज़ों को आंसर जुरू देखा कर उससे आप लोग चीज़ों को अंडर्स्टैंड कर बाते हो इसक इसके साथ में है चुड़ों को आप लोग जाकर इनको सोल कर लेना कोई कन्फूजन आप लोग को नहीं होना चीज़े तो नेक्ट लेक्चर मिलता हो तब तक अबना जान रखिए बढ़ों को नमस्ते चुड़ों को प्यार छोड़ी से लाइफ एंडियो कर्यार मिलता हो न झाल